Hello everyone, so GATE का जो exam है फॉर computer science वो फिफ्थ फरवरी को है, यानी कि इस मोमेंट पर आपके पास सिर्फ 12 से 13 दिन बचे हैं और 12 से 13 दिनों में आपको अपने प्रिपरेशन में देखना है कि इस 12 से दिनों में आप ऐसा क्या कर सकते हो कि आपका जो रैंक है वो थोड़ा सा बेटर हो पाए। तो इस वीडियो के अंदर हम कुछ ऐसी स्ट्रैटेजीज के बारे में डिस्कस करेंगे, राइट, तो आपके लिए थोड़ी बेनिफिशियल होगा। और साथ साथ में आपको पता है कि हमारा जो सेशन है वो मॉर्निंग सेशन है, यानी कि at nine A M to twelve P M, यानी कि आपको करना ये है कि पूरे पूरे अगले 12 से 13 दिनों तक हर दिन जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट आप देंगे उतने ही आपको पता चलेगा कि मेरी प्रिपरेशन कितनी ज़्यादा, मतलब आपको उस टाइम पर आपको प्रैक्टिस करेंगे तो आपको प्रैक्टिस करना है, प्रैक्टिस करने से आप फोकस कर पाएंगे बहुत टाइम तक, वो बहुत ज़रूरी है। क्योंकि होता यह है कि कई बार अगर 3 घंटे तक कई बार स्टूडेंट्स फोकस नहीं कर पाते तो वो कई बार काफ़ी टायर्ड और फ्रस्ट्रेटेड फील होता है। और इस समय पर आपको करना यह है कि इन 12 से 13 दिनों तक कॉन्टीन्यूसली सेम टाइम पर, exactly at the same time आपको वहाँ पर मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस करनी है और प्रैक्टिस करने के बाद आपको देखना है कि कौन सी एरियाज़ हैं जहाँ पर आपको इम्प्रूव करना है, कौन-कौन सी एरियाज़ हैं जहाँ पर आप नो लैक करते हैं। तो वो हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। I hope कि वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। तो स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। My name is himanshu kaushik, शायद आप मेरे बारे में जानते हैं। मुझे GATE की फील्ड में स्टूडेंट्स को पढ़ाते हुए बहुत टाइम हो चुका है। मैंने पहली बार GATE exam क्लियर किया था इन 2011-12, यानी कि आज से लगभग 10 साल पहले। और 10 सालों में मैं इसी फील्ड में हूँ स्टूडेंट्स को पढ़ाते हुए about you know GATE computer science. तो ऑब्वियसली जो हमारा एक्सपीरियंस है आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। और मैंने इंडिया के जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं, जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं ऑलमोस्ट मैं सभी के साथ काम किया है, राइट। जितने भी बिग इंस्टीट्यूशंस हैं इंडिया की हर एक स्टेट पे मैंने काम किया है। तो ऑब्वियसली आपका एक्सपीरियंस आपके लिए बहुत बेनिफिशियल यहाँ पर रहेगा, ओके। एंड जब भी मैं कोई भी क्लासेस लेता हूँ उसकी अपनी पीडीएफ जो है वो सब अपने हमारे सेशन पे हम लोग डालते हैं, हमारे you know उसकी पीडीएफ जो है मेरी अपने टेलीग्राम चैनल पे डालते हैं। तो आप क्या कर सकते हो, सबसे पहले आपको जो हमारा टेलीग्राम चैनल है which is T dot me slash himanshu gate C S, तो यहाँ पर उसको ज्वाइन कर सकते हो, ताकि अगर कभी कोई आपको मॉक टेस्ट भेजता हूँ या फिर अगर आपको कोई नोट्स देता हूँ या फिर कोई भी ऐसे बहुत सारे लिंक्स हैं जैसे जहाँ पर मैं क्लासेस लेता हूँ तो उसका लिंक हमेशा जहाँ पर मैं डालूंगा तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हो जाएगा। तो please join our Telegram channel, okay. अगर आप Unacademy में अगर आप कोई भी कोर्सेज लेना चाहते हैं तो आप Unacademy में आपके पास दो तरह के सब्सक्रिप्शंस हैं। पहला है हमारे पास प्लस सब्सक्रिप्शन और जो दूसरा है वो है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। तो जब हम प्लस, प्लस की बात करते हैं, because इस समय पर मैं भी इस समय पर प्लस में पढ़ा रहा हूँ ऑन Unacademy, तो यहाँ पर अन प्लस कोर्सेज पे आपके पास इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स होते हैं और जो हमारी क्लासेस होती है बहुत ज़्यादा इंटरेक्टिव होती है। आप किसी भी टाइम पर हमसे डाउट भी पूछ सकते हैं, हम आपके आंसर्स को रिप्लाई करते हैं। और साथ साथ में जो हमारी क्लासेस है बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड होती है और क्लासेस से पहले आपको हमेशा पीडीएफ नोट्स आपको वहाँ पर मिल जाते हैं। और ड्यूरिंग क्लास, क्लास के बीच में आपको बहुत सारे क्लासेस में हम लोग बहुत सारे क्विजेज जो है वो पूछते हैं, तो ऑब्वियसली वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है, बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है ऑन Unacademy. उसी तरीके से जब Unacademy पे आप आइकॉनिक की प्रिपरेशन करते हैं, मतलब आइकॉनिक जो सब्सक्रिप्शन है वो सब चीज़ें हैं जो कि प्लस के अंदर अवेलेबल है, वो सब चीज़ें आइकॉनिक में भी है, लेकिन आइकॉनिक में दो तीन चीज़ें एक्स्ट्रा है। एक्स्ट्रा ये है कि यहाँ पर एक मेंटर हमेशा आपके साथ रहेगा जब भी आपको कोई भी इशू हो, चाहे फॉर एग्जांपल आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट हो, आपको कोई डाउट आ रहे हैं, या फिर अपने प्रिपरेशन में कहीं पर आपको मोटिवेशन की ज़रूरत है, ऐसे कोई भी ऐसे इश्यूज आपके होंगे तो उसके लिए आपका मेंटर हमेशा आपको सपोर्ट करेगा। तो आपके लिए कोई भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। तो Unacademy में प्लस भी ले सकते हो, आइकॉनिक भी ले सकते हो। I think आपको पता है कि दोनों में डिफरेंस क्या-क्या हो गए हैं, राइट। अब जो भी सब्सक्रिप्शन आप लेंगे, जैसे अगर आपके पास प्लस सब्सक्रिप्शन लेंगे तो उसके पास ऑलमोस्ट फाइव टाइप ऑफ सब्सक्रिप्शंस हैं, जैसे थ्री मंथ्स है, सिक्स मंथ्स है, ट्वेल्व मंथ्स है ना, एटीन मंथ्स है एंड ट्वेंटी फोर मंथ्स है, राइट। और उसी तरीके से जैसे ही आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेंगे तो यहाँ पर टोटल आपके पास फोर टाइप ऑफ सब्सक्रिप्शंस हैं, जैसे कि six months, twelve months, eighteen months and twenty four months, right. तो आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेंगे, आपको लेने के लिए just use my coupon code which is Kaushik ten, और KAUSHIK टेन से जो भी आप सब्सक्रिप्शन लेंगे उसके अंदर आपको डायरेक्टली टेन परसेंट ऑफ जो है वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। So it's very very beneficial. ऐसे बच्चे हैं ये उनके लिए जो आपके फ्रेंड्स ऐसे हैं जो, या आपकी फैमिली में ऐसा कोई है जो इस समय पर GATE 2023 की तैयारी कर रहा है या फिर 2024 की तैयारी कर रहा है, तो Unacademy की तरफ से बहुत सारे बैचेस जो है वो स्टार्ट कर दिए हैं। अब जैसे जो हमारी स्पेशल क्लासेस होती हैं, जैसे मेरी भी जो क्लासेस होती हैं ऑन Unacademy, मेरे पास कुछ ऐसी क्लासेस होती हैं जो यूट्यूब पर होती हैं, तो almost you know fifty to sixty hour की क्लासेस होती हैं, मैं यूट्यूब पर डालता हूँ, राइट। और उसके अलावा हमारी कुछ ऐसी क्लासेस होती हैं जिसको बोलते हैं स्पेशल क्लासेस। तो स्पेशल क्लासेस होती है वो फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, उसको आपको पे करने की ज़रूरत नहीं है। These classes are free of cost for all of you, क्योंकि जब भी आप स्पेशल क्लासेस को ज्वाइन करते हैं तो आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ जो है वो Unacademy की तरफ से मिल जाती है। जैसे आप बताया पहले से मैंने आपको, क्लासेस जो है वो इंटरेक्टिव होती है, इंटरेक्टिव के साथ साथ वो लाइव होती है, और साथ साथ में आप कई बार क्लास करते हुए हम लोग पोल्स को यूज़ कर सकते हैं हम लोग आपको सपोर्ट करने के लिए। अगर आपको कभी भी कोई डाउट है तो वहाँ पर बस जस्ट रेज योर हैंड और हम लोग आपके डाउट को सॉल्व करेंगे। और साथ साथ में कभी भी कोई भी हमारी क्लास होगी तो आपको कोई भी मिस, you know, आपको हमेशा आप किसी भी क्लास को मिस नहीं करेंगे, राइट। आपको नोटिफिकेशन हमेशा मिलेगी, टाइम से मिलेगी।
और जो क्लासेस के जो नोट्स हैं स्पेशल क्लासेस के अंदर पीडीएफ जो है वो हमेशा हमारे स्पेशल क्लासेस में ज्वाइन मतलब वहाँ पर आपको मिल जाती है। ओके, तो वैसे this is very beneficial और आप किसी भी टाइम पर एट एनी टाइम आप you know कि क्लासेस को पढ़ सकते हैं, चाहे अपने फ़ोन से देख सकते हैं, अपने लैपटॉप से देख सकते हैं, अपने टैब से देख सकते हैं, चाहे आप कभी बस में चला रहे हैं, मतलब ड्राइव कर रहे हैं, आई मीन आप ड्राइविंग तो नहीं करेंगे ऑब्वियसली, मतलब आप पढ़ रहे होंगे तो आप उसमें पर यूज़ कर सकते हैं, अपने फ़ोन से भी यूज़ कर सकते हैं, लैपटॉप से भी, anywhere, right, you can study anywhere any time, right. तो this are very very amazing experience, right, आपका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होता है। और ऐसे बच्चे इस समय पर GATE 2022 की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि अब से जैसे मैंने बताया आपको यहाँ पर 12 से लेकर 13 दिन जो है वो यहाँ पर बचे हुए हैं। तो यानी कि इस एरियाज पर आपको देखना है कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है। उसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि आप मॉक टेस्ट आप देंगे। जितने ज़्यादा आप मॉक टेस्ट देंगे उससे आपको पता चलेगा कौन से एरियाज़ हैं जहाँ पर आपको आप लैक कर रहे हो और कैसे आपको देखना है, राइट। उसको कैसे, अगर कुछ एरियाज़ में जहाँ पर आपको कोई क्वेश्चन आप कर रहे हैं और सॉल्व आप नहीं कर पा रहे हो, तो हर एक क्लास का एक वीडियो आपको मिलेगा। वीडियो के साथ साथ आप उसके साथ you know आपको उसके पूरे रिटर्न मैसेजेस, मैसेज रिटर्न सारे उसके अंदर नोट्स जो है वो सारे मिल जाते हैं। ओके, अब जो ऑल इंडिया मॉक टेस्ट जो है, राइट, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है सभी के लिए Unacademy के प्लेटफॉर्म पर, चाहे आप उनके ऐप से पढ़ेंगे या फिर लैपटॉप से पढ़ेंगे, तो ऑल इंडिया मॉक टेस्ट जो है वो completely free of cost for all of you, आप कोई भी इसको कर सकते हैं। ओके, और जो ऑल इंडिया मॉक टेस्ट है वो सेकेंड जनवरी से स्टार्ट हुआ था और अब जो है वो थर्टीएथ जनवरी को you know all India mock test जो है तब तक होगा, यानी कि कल संडे को होता है। जो ऑल इंडिया मॉक टेस्ट है वो संडे को होता है, Sunday at you know nine A M. तो नाइन ए एम पर संडे को ऑल इंडिया मॉक टेस्ट होगा और जो उसका नेक्स्ट जो हमारे पास ऑल इंडिया मॉक टेस्ट रहेगा वो इसके बाद नेक्स्ट वीक यानी कि नेक्स्ट संडे को होगा। ओके, तो आप अपनी प्रिपरेशन को देखने के लिए Unacademy की तरफ से ऑल इंडिया मॉक टेस्ट को आप देख सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं यहाँ पर A I M T, A I M T. तो ए I am T हम इसको बोलते हैं। ओके, और जो ए I am T है, as I told you at least fifty thousand plus बच्चे जो है Unacademy की तरफ से ये ऑल इंडिया मॉक टेस्ट देते हैं, because इसके अंदर this is free of cost for all of you. तो आपको पता चलेगा कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है, राइट, because अपने आप को दूसरे स्टूडेंट्स के बाद कंपेयर कर सकते हो कि आपकी किस लेवल पर आप हो, तो वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। एक तरीके से मिनी GATE exam ही हो जाएगा जहाँ से आप देख सकते हो कि मेरी प्रिपरेशन कैसी है, राइट। और इस समय पर जो ऐसे बच्चे हैं जो इस समय पर GATE 2023 की तैयारी कर रहे हैं या फिर 2024 की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि अगले एक साल या दो साल के लिए जो बच्चा प्रिपरेशन कर रहा है, तो उस समय पर इस बार फिर से मैं बता रहा हूँ, इस बार Unacademy की तरफ से कॉम्बैट जो हो रहा है वो एक मेगा कॉम्बैट है, मेगा, क्योंकि मेगा के अंदर क्या होता है कि आपको बहुत सारे रिवॉर्ड्स जो मिलते हैं। ऑब्वियसली Unacademy क्या होता है कि एवरी संडे को एक कॉम्बैट, <coughs> तो जो Unacademy जो है एवरी संडे को मॉक मतलब कॉम्बैट देते हैं। और कॉम्बैट होता क्या है, कॉम्बैट के अंदर आपके पास वन आवर का exam होता है जिसके अंदर ट्वेंटी क्वेश्चंस होते हैं। मैं फिर से बता रहा हूँ कि जो कॉम्बैट होता है वो एवरी संडे को होता है, संडे को एट इलेवन ए एम, और वो सिर्फ वन आवर का exam होता है, ज़्यादा नहीं होता, सिर्फ वन आवर का exam होता है और उसके अंदर आपको you know twenty questions होते हैं। तो जब कॉम्बैट आप देते हो तो कॉम्बैट से एक तो आपको पता चलेगा प्रिपरेशन कैसी है, क्योंकि बच्चे कॉम्बैट हर साल हर हर संडे को देते हैं, ठीक है। और उसके साथ साथ बहुत सारे रिवॉर्ड्स आपको मिल सकते हैं, जैसे कि you know Apple iPad आपको मिल सकता है, जे बी एल स्पीकर आप मिल सकता है, आप सैमसंग टैब आपको मिल सकता है, you know बहुत सारे अमेजोन के वाउचर्स हैं जो आपको मिल सकते हैं, बहुत सारे चीज़ें हैं, रिवॉर्ड्स जो है वो Unacademy की तरफ से you know mega combat जो है वो होता है, राइट। और जो मेगा कॉम्बैट आप किसी भी ब्रांचेस से है, चाहे आप मैकेनिकल से हो, चाहे आप सिविल से हो, चाहे इलेक्ट्रिकल से हो, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन से हो, या computer science हो, आप किसी भी ब्रांचेस से हो, आप उसके लिए कॉम्बैट आप देख सकते हो। Because इस बार फाइनली, क्योंकि GATE exam होने वाला है, बिल्कुल फाइनल एंड मोमेंट पे अब जाने वाला है, तो इस बार जो कॉम्बैट इस बार Unacademy से हो रहा है वो सबसे बड़ा है। That is why we call it as you know mega combat. तो ये मेगा कॉम्बैट है जिसके लिए आप एनरोल कर सकते हैं। और ये जो ये मेगा कॉम्बैट है, it is free of cost for all of you, इसके लिए आपको पे करने की ज़रूरत नहीं है। और इवन आपको हंड्रेड परसेंट आपको स्कॉलरशिप भी मिल सकती है with Unacademy using the mega combat. Okay, ये आप कह सकते हो, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल ये होगा। ओके, अब मेरे पास बच्चों के जो मैसेज आते हैं, जैसे रिसेंटली मेरे पास कुछ एक बच्चे का मैसेज आया था, उसने बोला था कि सर मैं इस मोमेंट पर, because अब दस से बारह दिन बचे हुए हैं और अब मुझे पास पूछते हैं कि सर इस मोमेंट पे अब मैं क्या करूं, क्योंकि इस मोमेंट पे मेरे को मॉक टेस्ट मैं देता हूं, ठीक है, तो मेरे पास सिर्फ थर्टीज़ के आसपास मार्क्स आते हैं, जैसे ट्वेंटी एट भी आते हैं मिनिमम, मैक्सिमम आपके फोर्टी फाइव होते हैं। ओके, और कई बार मुझे लगता है कि मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूँ, और साथ साथ में कई बार लगता है कि शायद मैं दूसरे के कंपैरेटिवली मैं you know talented नहीं हूँ। तो इस पूरे जो तीन घंटे का जो exam होता है, जो मॉक टेस्ट होता है, उसके अंदर मेरी जो प्रिपरेशन है, मुझे लगता है कि मैं अच्छा इम्प्रूव नहीं, मतलब अच्छा नहीं कर पाता हूँ। तो उसको कैसा क्या स्टेप्स किया जाए ताकि मैं इसको बेटर इम्प्रूव कर पाऊँ, तो इस बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, तो सबसे पहले क्या होता है कि जब आप मॉक टेस्ट देते हैं तो आपको पूरी मॉक टेस्ट जब भी आप देते हो तो उसके अंदर पूरा एनालिसिस आपको लेना चाहिए। जैसे सिंपल एक, एक एग्जांपल है, मेरी पीपीटी इस समय पर मतलब बहुत अच्छी नहीं है, जो मतलब मैंने आपको यहाँ पर सेंड किया है, it does जस्ट या तो जो मैं आपको ये सेशन ले रहा हूँ तो यहाँ पर शायद बहुत इतनी फ़ोटो मतलब बहुत फोटो मेरे पास बहुत अच्छी नहीं है, बट कुछ आइडिया आपको यहाँ पर मिलेगा। जब आप मॉक टेस्ट आप देते हो तो उसके अंदर कुछ चीज़ें आपको करनी है। पहला ये है कि आप फुल सिलेबस आपको मॉक टेस्ट देने हैं, बहुत ज़्यादा, जितने ज़्यादा होंगे उतना अच्छा है। वो अलग अलग लेवल के होते हैं, चाहे वो बेसिक लेवल पे हो, चाहे वो एडवांस पे हो, या फिर मीडियम लेवल पे हो, तो आपको बहुत सारा हर दिन आपको मॉक टेस्ट देना है। जैसे मैंने बताया कि जब मॉक टेस्ट आप देंगे ना तो आपको सेम टाइम पर देना है। जैसे आज जो है, आज ट्वेंटी ट्वेंटी सेकेंड है, तो अब कल संडे से यानी कल से आप क्या कर सकते हो, ट्वेंटी थर्ड से लेकर और आने वाले फोर्थ और फिफ्टीन तक, राइट, तब तक आपको मॉक टेस्ट देना है तो at nine A M same time पर आपको करना है at twelve A M, nine A M to twelve P M. तो जितना ज़्यादा हो सके सेम टाइम पर ही करना है, उसी टाइम पर पहली बात तो फोकस आपको करना है सेम टाइम पर, ओके। अब मैंने फोर्थ क्यों बोला, क्योंकि फोर्थ का टाइम दिन है जहाँ पर आप नो रिलैक्स कर सकते हो, क्योंकि नेक्स्ट exam जो है फिफ्थ फरवरी को है, यानी कि ट्वेंटी थ्री से लेकर आपने थर्ड तक इस टाइम पर आप यूज़ करोगे, यानी कि पूरे दस दिन है। इन दस दिनों में आपको यहाँ पर आपको जितना ज़्यादा हो सके सेम टाइम पर बिल्कुल ऐसे इमेजिन करना है कि यस अब exam है, सेम टाइम पर exam चल रहा है, तो इसी वजह से अब मुझे अपना बेस्ट करके आना है और हर दिन अपना बेस्ट निकाल के निकालना है। ये आपको हर दिन ट्राई करना है। तो जब भी हर दिन आप मॉक टेस्ट आप करोगे तो आपको देखना है कि हर बार आपके पास मार्क्स कितने आ रहे हैं। जैसे मार्क्स आप देंगे तो उसमें देखना है कि आपके मिनिमम मार्क्स कितने मिल रहे हैं आपको या फिर मैक्सिमम मार्क्स कितने मिल रहे हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है, अगर exam आपका बहुत ईजी होगा तो ईजी होगा तो ऑब्वियसली आपके जो मार्क्स आप स्कोर करोगे ज़्यादा, तो उस केस में कट ऑफ जो है वो ऑब्वियसली कट ऑफ जो है हाई हो जाती है। और हमेशा ट्राई करो कि GATE का जो exam है ना वो हार्ड ही होना चाहिए, क्योंकि अगर आप हार्ड होगा तो सिर्फ वही बच्चा उसको क्लियर कर पाएगा जिसने अच्छी प्रिपरेशन करी है। जिस बच्चे ने अच्छे से प्रिपरेशन नहीं करी है तो ऑब्वियसली उसका रैंक जो है उतना अच्छा नहीं आना चाहिए, ओके, क्योंकि प्रिपरेशन बहुत मैटर है उस करती है आपके लिए, ओके। तो आपको करना ये है कि आपको पूरे टाइम पर ना आपको मार्क्स जो आपके you know mock test आप दोगे तो हर दिन आपको मॉक टेस्ट देखना है और ये देखना है कि आप मिनिमम कितना है, मैक्सिमम कितना है और किस लेवल का आपको exam दिया है, चाहे आपने इजी लेवल का दिया है, आपने मीडियम का दिया है, आपने हार्ड का दिया है या फिर एडवांस लेवल का दिया है, तो वो आपको देखना है सेम टाइम पर, एग्जैक्टली सेम टाइम पूरे फोकस करना है पूरे exam की टाइम पर, ओके। दूसरा आपको करना ये है कि आपको ये देखना है कि आपने कितने ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपने अटेम्प्ट नहीं करे हैं, क्योंकि अगर आपने अटेम्प्ट नहीं करे हैं तो इसका मतलब है कि शायद आपने कुछ एरियाज़ हैं जो वीक है, उस एरियाज़ पर आपको वर्कआउट करना है। शायद let us suppose आपका कोई कॉन्सेप्ट है आपको computer नेटवर्क्स का, और computer नेटवर्क्स में आपको एक क्वेश्चन आपको आता है मॉक टेस्ट में, पता चलता है कि भाई ये करने हुए आपको बिल्कुल समझ ही नहीं आ रहा है कि मैं क्यों कर पाऊँ, नहीं कर पाया ना, तो आपको उसको बैठकर जैसे ही exam होगा उसके बाद एनालाइज करना है, पूरा उसको पढ़ना है स्टार्टिंग से एंड तक, उस कॉन्सेप्ट को पूरा गो थ्रू करना है और फिर ट्राई करो कि क्या गलतियाँ क्यों नहीं आ रही है, उसको उसको रिसर्च करो उसके बारे में, है ना। तो जो अनअटेम्प्टेड क्वेश्चंस है उसका ध्यान रखना है, क्योंकि आपको ये ट्राई करना है कि एंड मोमेंट पर पहुँचते पहुँचते जितना तब होंगे तो अनअटेम्प्टेड ना आपको ट्राई करना है कि कम से कम अनअटेम्प्टेड क्वेश्चंस लेकर आने, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है, राइट। स्कोर करने के लिए आपको देखना मिनिमम you know unattempted questions है, यानी कि आपको ये सिंपल आइडिया मिल जाता है कि हाँ कुछ एरिया जो वीक है तो उसको इम्प्रूव करते रहो एवरी डे, हर दिन इम्प्रूव करना है। ओके, नेक्स्ट आपको देखना है कि कौन सारे क्वेश्चन जो है वो अन अनकरेक्ट है। तो अन इनकरेक्ट क्यों आता है? बेसिकली होता क्या है, इनकरेक्ट का रीज़न ये है कि शायद, शायद कि आपने कोई मिस्टेक करी है, या तो वो एक्यूरेसी का रीज़न है, राइट, या फिर आपने गलतियाँ करी है, आई मीन कोई टॉपिक जो है टॉपिक आपने किया लेकिन करने के बाद आपका आंसर सही नहीं आ रहा है, क्योंकि शायद, शायद उसके अंदर कोई कॉन्सेप्ट जो है ना वो आपने सही से नहीं करा, वो आपने शायद कुछ मिस्टेक कुछ कर रहे हो। तो ये एनालाइज करना है कि इनकरेक्ट क्यों आते हैं। और क्योंकि कई बार वर्ड्स ऐसे होते हैं ना कि वो exam के अंदर है ना नॉट टू, नहीं नॉट है ना वेयर है ना, तो बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जो स्मॉल स्मॉल वर्ड्स ऐसे होते हैं जहाँ पर आप मिस्टेक कर देते हो, तो इस पर आपको वर्कआउट करना है। ओके, नेक्स्ट आपको एक्यूरेसी का बहुत ध्यान रखना है, एक्यूरेसी, क्योंकि एक्यूरेसी में कई बार क्या होता है कि बच्चे ने अगर एक्यूरेसी आपकी सही नहीं हो रही है तो उस केस में क्या होगा कि exam के टाइम पर भी आपका रिजल्ट जो है ना वो अच्छा नहीं मिलेगा। एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ। मैंने पहली बार जब GATE exam दिया था तो मेरा एक फ्रेंड था, उस फ्रेंड ने you know randomly कुछ आंसर्स को ट्राई किया, हर, हर एक को ट्राई किया, है ना। और because GATE exam में ना नेगेटिव मार्केट मार्किंग भी होती है, जैसे अगर आपके पास वन मार्क्स है, अगर आपने सही किया तो वन मिलता है, अगर नहीं हुआ तो वन बाई थ्री आपको मिलता है, राइट, तो नेगेटिव हो जाता है। उसी तरह से टू मार्क्स आपको मिलता है अगर सही करने में, और रॉन्ग करने पे आपको टू बाई थ्री मिलता है। तो अगर आपकी एक्यूरेसी सही नहीं है, यानी कि आप रेंडमली ही कुछ क्वेश्चन को रिप्लाई कर रहे हो, तो वो आपके लिए बहुत है ना, बुरा होता है, नेगेटिव होता है, आपको आपके मार्क्स जो है वो कम हो जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि GATE exam में एक्यूरेसी पे बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि एक्यूरेसी आप करोगे तो क्या एक्यूरेसी से आपको इम्प्रूवमेंट करने के एरियाज हो सकते हैं। यानी कि आपको ऐसे क्वेश्चन को नहीं करना है जिसमें आप रेंडमली कर रहे हो, बट रेदर आप उसको सॉल्व करो, ठीक है, और हमेशा ट्राई करो कि जितनी एक्यूरेसी ज़्यादा होगी उतना ही ज़्यादा स्कोर कर पाओगे। और अगर एक या दो क्वेश्चंस नेगेटिव जा रहा है तो that's not a big problem. ऐसा नहीं हो सकता कि अब दस क्वेश्चंस आप गलत कर रहे हो, है ना, ऐसा आपको नहीं करना। अब जैसे कुछ बच्चों ने कई बार देखा था कि उन्होंने जो ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने GATE में बहुत अच्छा रैंक किया था, ठीक है, तो पूरी, पूरे स्टार्टिंग से एंड तक पूरे मॉक टेस्ट देने के बाद भी एवरेज जो उन्होंने निकाला है वो ऑलमोस्ट अराउंड 80 टू 90 परसेंट जो है 90 परसेंट के आसपास एक्यूरेसी यहाँ पर मिली है।
तो जो बच्चा अच्छे रैंक लेकर आते हैं, टॉपर्स पर लेकर आते हैं, तो वो अपनी एक्यूरेसी का बहुत ध्यान रखते हैं। जैसे स्टार्टिंग में किस बच्चे ने, जैसे यहाँ पर आप देखा था बच्चे ने 72% की एक्यूरेसी के साथ किया था, लेकिन जब तक वो बच्चा एंड मोमेंट पर चाहेगा तो आपकी एक्यूरेसी जो है वो 95% तक मिल जाती है। तो इस पर ध्यान रखना है कि GATE exam पे जब भी आप कोई क्वेश्चन आप दे रहे हो तो एटलीस्ट 90% एक्यूरेसी से करना है, कुछ गलतियाँ आपको नहीं निकालनी। ओके, उसके बाद आपको देखना है कि जो पूरा exam है उसको सॉल्व करने के लिए कितना टाइम आपको मिलता है। ऐसा क्यों? क्योंकि GATE का जो exam है थ्री आवर का होता है। आपको हमेशा ये ट्राई करना है कि उस पूरे टाइम पर, राइट, जो पूरा टाइम आप ले रहे हो तो एटलीस्ट आपका पूरा जो exam है ना वो टू एंड हाफ आवर के अंदर कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। क्योंकि ऐसा करने से क्या होगा कि उस केस में आपके पास you know अगर मतलब अगर आपके कुछ एरियाज़ हैं जहाँ पर आपके क्वेश्चन नहीं सॉल्व आ रहे हैं या कुछ ऐसे हैं जहाँ पर आपको समझ नहीं आ रहा है, तो क्या होगा कि लास्ट का जो हाफ एन आवर है ना, आप उस पर ये वर्कआउट कर सकते हो कि हम मतलब उस पर रिसर्च कर सकते हो उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो बेसिकली आपको करना ये है कि पूरा जो exam है ना उसकी कोशिश ये करनी है कि ज़्यादा exam क्लियर कर लो, मतलब पूरा सारे जितने क्वेश्चंस आपको होते हैं उन सबको टू एंड हाफ आवर के अंदर ही कवर कर लो, और आधा जो आधा घंटा यानी कि ऐसे कुछ क्वेश्चंस हैं जहाँ से आप सॉल्व नहीं कर पा रहे हो, लास्ट आधे घंटे में इन चीज़ों पे वर्कआउट करना है। तो स्टार्टिंग से एंड तक जब भी आप मॉक टेस्ट देंगे, राइट, जैसे कल से आप कर रहे हैं ट्वेंटी थर्ड से लेकर एंड तक जब आप जाओगे तो पूरे टाइम तक ना आपको ये वर्कआउट करना है कि आप अपनी एक्यूरेसी पे और साथ साथ में कितना टाइम लग रहा है इस पे वर्कआउट करो, ताकि लास्ट हाफ एन आवर पे आप उसको प्रैक्टिस मतलब उसको सॉल्व करो, है ना, उसको ट्राई करो कि जो क्वेश्चन नहीं हो रहे हैं उनको सॉल्व करो लास्ट में, है ना, लास्ट मोमेंट पे। तो ये आपको काम करना है। और नेक्स्ट आपको रैंक देखना है, जैसे Unacademy की तरफ से हमारे पास जो रैंक है, है ना, रैंक जब देंगे because Unacademy around fifty thousand बच्चे जो है वो you know Unacademy की तरफ से ऑल इंडिया मॉक टेस्ट वो दे रहे हैं, तो वहाँ से आपको सिंपल आइडिया मिलेगा कि क्या आपका रैंक आने वाला है। तो सिंपल जब आपके मिनिमम कितना स्कोर कर पा रहे हो, मैक्सिमम कितना आ रहा है, तो ऑब्वियसली आपको पता चलेगा प्रिपरेशन का लेवल कैसा है आपका। ओके, और ध्यान रखना कि आपने कितनी कैलकुलेशन मिस्टेक्स आप कर रहे हो और कौन से कॉन्सेप्ट मिस्टेक्स कर रहे हो। जैसे Unacademy का जो प्लेटफॉर्म है वहाँ से ये चीज़ें भी निकलती है कि आपकी कैलकुलेशन मिस्टेक्स कितनी बार करी है आपने या फिर कितनी बार आपने कॉन्सेप्ट मिस्टेक करी है। क्योंकि कैलकुलेशन मिस्टेक जिसके साथ कोई चांसेस नहीं ले सकते आप कैलकुलेशन मिस्टेक के, because exam जो है अब सिर्फ दस दिन है, तो दस दिनों तक आपको कैलकुलेशन मिस्टेक्स आप इस मोमेंट पे करोगे ना तो कॉन्सेप्ट आते हुए भी, मैं बता रहा हूँ आपको, अगर आप मिस्टेक मतलब आते हुए भी आपका रिजल्ट है ना वो सेम आएगा नहीं। तो ये लिख लेना, एक पेपर पे लिखना कि क्या क्या चीज़ पे वर्कआउट करना है, कि कैलकुलेशन मिस्टेक्स नहीं करनी, नहीं करनी, नहीं करनी। क्वेश्चन को दो बार देख लो बेशक, ठीक है, प्लस माइनस जब भी आप कैलकुलेशन करते हो दो तीन बार कर लो, बट एटलीस्ट उसको सही से आपको करना है। ओके, और कॉन्सेप्ट मिस्टेक आपको नहीं करनी, ठीक है। जब कॉन्सेप्ट मिस्टेक की आप बात करते हो तो अगर आपको कई एरियाज़ में आपको कॉन्सेप्ट मिस्टेक गलतियाँ कर रहे हो तो वहाँ पर आप वर्कआउट करो कि कहाँ पर वो सही नहीं है, राइट। तो ये पूरी चीज़ें हैं, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि क्या-क्या चीज़ों पे आप ध्यान रखना है, वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है, ओके। अब वही चीज़ें जब Unacademy की तरफ से ऑल इंडिया मॉक टेस्ट जब आप देंगे, बिकॉज आपके पास Unacademy की तरफ से जो ऑल इंडिया मॉक टेस्ट है वो इस समय पर एवरी संडे को होता है, और संडे को होता है तो इस जगह पर आप जितनी प्रैक्टिस करोगे ना, ये सब चीज़ें पूरी एनालिसिस जो है ना वो Unacademy आपको लेकर देता है, जो इनका प्लेटफॉर्म है वो सब आपको देता है, तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, ओके। तो I hope you like the session, session आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहा होगा, ओके। और ध्यान रखना कुछ चीज़ें हैं जिस पे आपको ध्यान रखना है अपने फ्रेंड्स को बताने के लिए कि अपने मार्क्स को अपने फ्रेंड्स के मार्क्स से कभी कंपेयर मत करना, क्योंकि फ्रेंड्स से आपको कई बार मोटिवेशन भी आपको हो सकती है, या फिर आपको कई बार ऐसा लगता है कि यार अपने फ्रेंड्स से तो मैं ही बहुत अच्छा कर रहा हूँ, तो एक्चुअल में जो रिजल्ट जो है ना वो एक पूरा पूरा GATE exam ही आपको बताएगा, ना कि आपके फ्रेंड्स बताएंगे, है ना। तो उसका ध्यान रखना। और दूसरा, exam के अंदर, ठीक है, तो never compare the test series with actual exam, right. जो Unacademy का जो, जो है वो बहुत अच्छा है, वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, ओके। और ध्यान रखना कि कुछ ऐसे क्वेश्चंस का ध्यान रखना है, कुछ ऐसी चीज़ों पे वर्कआउट करना है जहाँ पर आपने जो वर्ड्स आते हैं GATE exam में, जैसे at most, at least, not true, not false, इस तरह के ऐसे वर्ड्स होते हैं जहाँ पर वर्ड्स जो है स्टूडेंट जो है मिस्टेक कर देते हैं, तो इस पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है इन चीज़ों का, ओके। उसके बाद आपको एप्टीट्यूड और मैथमेटिक्स पे काम करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एप्टीट्यूड और मैथमेटिक्स, क्योंकि ये दोनों जो है ना, ये आपकी ये सिर्फ एप्टीट्यूड और मैथमेटिक्स, राइट, मैथमेटिक्स में चाहे वो engineering मैथमेटिक्स हो या फिर वो डिस्क्रीट मैथमेटिक्स हो, राइट, इन दोनों तीनों एरियाज़ को मिला के एप्टीट्यूड जो है वो 15 मार्क्स का होता है और engineering मैथमेटिक्स और डिस्क्रीट मैथमेटिक्स ये अराउंड से 20-25 मार्क्स के आसपास ये रहता है। इन दोनों को मिला के 40% जो exam है ना वो सिर्फ इन दो चीज़ों से है, तो इसका ध्यान रखना। अगर अभी भी आपने एप्टीट्यूड की प्रैक्टिस नहीं करी है तो अभी भी आप एप्टीट्यूड की प्रिपरेशन अभी भी कर सकते हो। 10 दिन बचे हैं तो उसकी प्रैक्टिस करो हर दिन एप्टीट्यूड की, ओके। और कोई सब्जेक्ट छोड़ना नहीं था, अब तो 10 दिन बचे हैं, अब तो मैं इसको नहीं बोल सकता इस बारे में, शायद ये मैं आपको लास्ट महीने में इसको बोल सकता था, लेकिन अब मैं बोलूँगा कि आप कोई नया सब्जेक्ट आप मत पढ़ो, जितना आया है बस उसकी प्रैक्टिस करो। सिलेबस बहुत लेंदी है, उसको रिवाइज़ करना है, जितना ज़्यादा रिवाइज़ करोगे वो बहुत बेनिफिशियल होगा, ओके। और रिविजन ज़रूर करना, मॉक टेस्ट ज़रूर देना, ठीक है। शॉर्ट नोट्स को यूज़ करो इस टाइम पर, लास्ट टाइम पर रिवाइज़ करने के लिए। कुछ चीज़ों को ऑलरेडी याद करके रख लो कि वो आपको बेनिफिशियल होगा, ओके। और <clears throat> तो I think these things will be beneficial, ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। तो I hope you like the session, session आपको अच्छा लगे तो please subscribe to the channel and बेल पर क्लिक करना and thank you so much. आपको सेशन अगर अच्छा लगे प्लीज़ let me know, ठीक है। और फिर से मैं बता रहा हूँ विद Unacademy, तो GATE कॉम्बैट फिर से आ रहा है ऐसे बच्चों के लिए जो इस समय पर GATE 2023 की तैयारी कर रहे हैं या फिर 2024 की तैयारी कर रहे हैं। तो कॉम्बैट से आपको बहुत सारे रिवॉर्ड्स यहाँ से मिल सकते हैं, बहुत सारे you know आपको गैजेट्स आपको मिल सकते हैं, जैसे एप्पल आईपैड है, जे बी एल हेडफोन्स है, या फिर सैमसंग टैब है, या फिर जे बी एल स्पीकर है, या फिर you know वाउचर्स है, बहुत सारे रिवॉर्ड्स आपको मिल सकते हैं। तो इसको आप बेनिफिट करो, राइट। इसके लिए आपको कुछ पे करने की ज़रूरत नहीं है, right. It's free of cost for all of you and thank you so much. Please join my Telegram channel which is himanshu GATE CS and thank you so much.